हलो बच्चों कैसे हाल चाले हैं सब पढ़ा एकदम बढ़िया मस चल लए दोगो बच्चों हम लोग आज 3D की कोशन करेंगी 3D की कोशन हम लोगा शुरू करेंगे और 3D की बेटा पहले आप Complete Theory पढ़ दीजिए जो कि इसी प्लेलिस्ट में अपलोड़ेड है ना त्योरी पढ़े बिना अगर आप कोशन सीधे करना चाहेंगे तो प्रॉलम हो जाएगी पूरी Complete Theory दो को बटा मैंने 3D की पढ़ा दिये जो कि इसी प्लेलिस्ट में अपलोड़ेड है और 3D ही नहीं पूरी 12 की मैंने Complete Theory और सारे के सारे टॉपिक के NCI IT कोशन मैंने सौल करवा दिये हैं और यह सब के सब कि हमारे चैनल पर अपलोड़ेड हैं अच्छे से पढ़िए IT मेंस और IT एडवांस के भी कोशन अलग-अलग प्लेडिश की फॉर्म में हैं और BSC और MSC के जितने भी टफ टफ मैंस के टॉपिक हैं वो सब भी मैं बारी-बारी से अपलोड कर रहा ठीक है बचो तो हम लोग बटा 11.1 एक्साइज करते हैं एक्साइज है एक्साइज 11.1 बहुत इजी है बटा देखो पहला कोशन क्या है एलाइन मेक्स एंगल 90 डिगरी 135 डिगरी 45 डिगरी बिस पॉस्टिव एक्स वाइज डिरेक्शन कोजाइन निकालना है देखो डिरेक् कॉस बीटा और होता है कॉस गामा है लमन कॉस अलफा कॉस बीटा कॉस गामा कॉस अलफा का मतलब क्या हो गया कॉस 90 डिगरी कॉस बीटा क्या हो गया कॉस 135 डिगरी कॉस गामा क्या हो गया कॉस ऑफ 45 डिगरी ठीक है 90 135 और 45 ठीक है कॉस 90 कितना होता है जीरो कॉस 135 निकालने कि 180-45 करके तो क्या होगा, minus 1 by root 2 होगा और cos 45 कितना होता है 1 by root 2, तो ये दोखो हमारे बिटा DC आ गए, मतलब direction कुजाइन दोखो बिटा यहाँ पर हमारे ये बस समझे बचो तो इस तरीके से बिटा हम लोग तो कि दोखो, x, y, z, axis से जो angle है positive x, y, z, axis से angle 90 degree, 135 degree और 45 degree है ठीक है, line का angle अच्छा, दोखो एक बात और ध्यान दो, जैसे line का जो angle है ना वो दो तरीके से हो सकता है line का जो angle है बिटा वो दो तरीके से हो सकता है जैसे कि मार लो एक line है है ना मार लो ये x, axis है ठीक है और ये line है तो मार लो अगर आपने ये वाला angle लिया है मार लो 45 degree for example तो ये वाला angle भी लिया जा सकता है हना ये दोनों ही angle सही है क्योंकि मैंने बताया था कि lines के बीच में हमेशा दो angle होते हैं मार लो आपने 45 लिया तो ये 135 भी ठीक है ये भी ले सकते हैं तो मतलब हम अच्छा दोखो तो जैसे एक angle 90 है तो दोखो दूसरा case ये भी हो सकता है कि cos alpha और alpha को अब दोखो एक angle अगर 90 है मार लो ये angle अगर 90 है तो दूसरा भी 90 ही होगा कोई समस्वा नहीं तो ये तो cos 90 ही रहेगा 0 ये जो M है ना M ये तो cos बीटा है अब बीटा जो है वो 135 अगर है अगर बीटा 135 है तो 45 भी लिया जा सकता है क्योंकि line के पार direction नहीं होती है ये बात बटा theory पढ़ाते समय मैंने बहुत डिटेल से आपको समझाई भी थी कि दो lines के वीच में दो angle possible हो सकते है मालों दो line हैं तो इनके वीच में दो angle हो सकते है एक ये angle हो सकता है और मालों एक ये भी angle हो सकता है vector के वीच में एक ही angle होता है मैंने समझाय था आपको तो अब दोगों यहां पर इसे 135 का एंगल है तो इसको 45 डिग्री भी ले सकते हैं तो 1 by root 2 हो जाएगा और यहां पर दोगों n क्या है cos gamma और यहां पर एंगल 45 है तो इसकों cos 135 यहां पर बच्चों ले सकते हैं तो ऐसे करके बटा दोगों यहां पर हमारे लेकिन lines के DC जो हैं यह दो possible होते हैं यह बात मैंने बहुत detail से आपको समझाई थी कि lines के DC और vector के DC में फर्क होता है ठीक है ना vector का DC अकेला होता है lines के DC के दो set possible होते हैं यह बात मैंने बहुत अच्छे से आपको theory पढ़ाते समय समझाई थी ठीक है तो समझे ना क्योंकि vector के पास fixed direction है अब line जो है जैसे कि मानलोब vector a है इदर कहने के तो vector minus a होगा तो line जो है ऐसे है तो वो vector a के भी along है और vector minus a के भी along है line है इसलिए line के पास दो direction cosine होते हैं तीक है अच्छा अगर देखो आगे बढ़ते हैं देखो find direction cosine of line which makes equal angle with coordinate axis equal angle with coordinate axis देखो यहाँ पर कह रहे हैं तो अब दो कोच्छों समझो मदब alpha equal to beta equal to gamma दिया किया है तो अब दो अब तो अल्ब ब बरावर मालिजी कॉस alpha है एम बरावर मालिजी कॉस beta है और N बरावर मालिजी कॉस gamma है यह बहाए कॉस alpha यह भी कॉस alpha यह भी coss alpha अब देखो l square, m square और n square की value 1 होती है तो क्या हुआ कॉस square alpha कॉस square alpha coss square alpha 1 हो गया तो 3 coss square alpha 1 हो गया तो coss square alpha हो गया 1 by 3 तो coss alpha कितना हो गया plus minus 1 by root 3 बस स्मझे तो देखू हमारे DC गश्य है वो दोगो यह तो एक बार बन बाइरूरूट ठी रहेंगे तो क्या होगा बन बाइरूरूट थैयंगे तो चैनल K aún प्लस जेहें लो तो तीनों से एक बार मैनस लेंगे तो क्या होगा मैनस बन बाइरूट फिए minus 1 by root 3 और minus 1 by root 3 तो दो set देखो यहाँ पर भी DC के possible हो गए एक बार plus देलो तो तीनों सेंग एक बार minus दोगे तब भी तीनों सेंग तो दो set यहाँ पर देखो DC के possible है तेके line में हमेशा DC के बचों दो set possible होते हैं इस बात को हमेशा ध्यान देखो ठीके एक कोर्शन हो गया बटा तीसरे में दखो क्या हम direction ratios दिये हैं direction cosine निकालने है DR दिये हैं और DC निकालने हैं तो formula हमको मालूम है उसको लगाना है बस लिखो जल्दी से दखो थार्ड कोर्शन में ABC दिया है ABC A कितना है माइनस 18 मलब वह दिया ठीके और यह हो जाएगा माइनस 4 DR को क्या कहते हैं ABC DC निकालने देखो DC क्या होते हैं plus minus A upon under root A square B square C square M क्या हो गया plus minus B upon under root A square B square C square यह क्या हो गया plus minus C upon under root A square B square और C square ठीके देखो ABC की केवल हमको यहाँ पर बिटा value लखनी है और कुछ नहीं ठीके ABC की दो को value पुट करनी है A कितना है गोलो minus 18 upon under root 18 का square ठीक है plus B मतलब 12 का square और यह क्या हो गया minus 4 का square ठीक है सब की value पुट कर दो तो दोको दो आपके answer आजाएंगे एक बार सब में plus दे लो और एक बार सब में minus दे लो तो दो answer आपके आजाएंगे ABC की values रखो सवाल खत्म हो गया easy कुछ दिपकत थोड़ी कर लेंगे ना इसको आसान है टेंप्यू खराब करना देखो फूर्थ question show that points are collinear दोको इसको करते हैं अच्छा question है दोको collinear के लिए वैसे तो अपने पास vector में भी एक तरीका मैंने बताया था अगर points collinear है मालो ये 3 points के coordinate है 2, 3, 4 और B है मालो minus 1, minus 2, 1 और C है मालो 5, 8, 7 ऐसे दोको 2, 3, 4 minus 1, minus 2, 1 5, 8, 7 दोको बैसे तो collinear के लिए अपने पास vector में भी एक तरीका था मैंने बताया था कि 3 points अगर collinear है तो इस बात को vector method से भी प्रूब कर सकते हैं 3D में भी प्रूब कर सकते हैं तो कैसे ऐसे मालो ये A है ये B है और ये C है तो को जैसे A मालूम है, B मालूम है तो AB का DR आ जाएगा DR of AB direction ratio कैसे आता है X2 minus X1 ठीक है Y2 minus Y1 अब दखो DR of BC BC का DR क्या होगा फिर वही X2 minus X1 Y2 minus Y1 और Z2 minus Z1 ठीक है दखो ये इसके DR है अब ये DR अब दखो ये दो line अगर parallel है तो DR क्या होते है proportional मतलब A1 by A2 equal to B1 by B2 equal to C1 दखो ये क्या हुआ minus 1 by 2 ये क्या हुआ minus 1 by 2 दखो तीनों बरावर आ गए क्योंकि ये AB और BC कैसे है वो लो parallel आसलमें B common है तो इसलिए को लिनियर हो गा है बस ये condition किसकी होती parallel होने की दो लाइने अगर parallel होती है इसका DR A1, B1, C1 इसका A2, B2, C2 अगर लाइन इस parallel है तो condition होती है A1 upon A2 equal to B1 upon B2 equal to C1 upon C2 हाना लेकिन चुकि B common है अब इसे A यहाँ पर है और B यहाँ पर है और B इसमें भी है तो अब इसके मतलब क्या हुआ वो parallel नहीं बलकि collinear हो गए हाँ ऐसे होता एक A, B होता और एक C, D होता तो अलग बात थी की भाई A, B, C, D चलो parallel है लेकिन यहाँ तो B point दोनों में common है इसलिए वो parallel नहों करके actually कैसे हो जाएंगे collinear चुकि A की line में होंगे तब ही यह possible है इसलिए यह दोनों तीनों points कैसे हो गए collinear क्योंकि A, B और B, C आपस में parallel आ रहे हैं और B चुकि दोनों में common है इसलिए वो parallel नहीं हैं बलकि क्या हैं? collinear है और वैसे collinear prove करने का vector में भी तरीका था मैंने बताया था एक vector A, B, C निकालो और A, B vector को M times B, C के बराबर prove कर दो यह हम लोग अच्छे से पढ़ चुके हैं एक बार थियोरी पढ़ोगे न तो यह सारे सवाल चुट क्यों बेटा ऐसे निकल जाएंगे चलो आगे पढ़ते हैं दो पास्मा कोशन क्या है? पाइंट डिरेक्शन कोशन आफ साइट्स आफ ट्रेंगल वोज वर्टिसस आर दिस दो को एक ट्रेंगल है इसके वर्टिसस दिये गए A, B, C A क्या है बोलो 3, 5, minus 4 B क्या है बोलो minus 1, 1, 2 और C क्या है बोलो minus 5, minus 5, minus 2 ट्रेंगल के वर्टिसस की साइट्स का ट्रेक्शन कोशन चाहिए दो को समझो ध्यान से जैसे मालो A, B, LINE है ना A, B, LINE तो A, B, LINE का D, R क्या हो गया? D, R कैसे होता है? Y, 2, minus Y, 1 X, 2, minus X, 1 फिर Y, 2, minus Y, 1 और Z, 2, minus Z, 1 ऐसा होगा ना दखो इस मेंसे इसे माइनस करो ठीके? तो minus 4 इस मेंसे इसे माइनस करो minus 4 इस मेंसे इसे करोगे तो 6 यह A, B का D, R हुआ अब D, R मालू है तो DC निकाल लो DC का निकालना का वही फॉर्मुला मैंने बता है क्या? प्लस माइनस A अपन अंडर रूट आफ A square plus B square plus का C square और फिर क्या होगा? हाँ, प्लस माइनस ठीक है? A, फिर क्या होगा बहलो? plus minus this अपन सेम चीज जाएगी 16, 16, 36 फिर plus minus 6 अपान अंडरूट सेंची जाएगी 16, 16, 36 तो ये आ गया क्या बोलो A, B का D, C ठीक है इसी पकाद B, C के निगा लोगे D, R, same method से कैसे This minus this तो क्या हो जाएगा minus 5 plus 1 तो minus 4 हो जाएगा ठीक है minus 5 मैं से ये minus करो तो plus 1, फिर minus 5 minus 1 तो minus 6 हो जाएगा फिर minus 2, minus 2 तो minus 4 हो जाएगा ये DR है अगया अब DC चाहिए, तो फिर वही तरीका जो मैंने यहाँ बताया आपको इसी पकार C, A का DR निकालो फिर DC निकालो सवाल कर तो DR निकलके DR कैसे निकलते हैं X2 minus X1, Y2 minus Y1 Z2 minus 1, कुछ भी कर सकतो इस मैंसे इसे minus करो या इस मैंसे इसे minus करो वो दोनों ही DR होते हैं, कोई फरक नहीं पढ़ता ये सा बाते हैं मैंने बहुत डिटेल से आपको समझाई हुई है थियोरी में कि DR, DC क्या-क्या होते हैं इनको एक बार पढ़ो अभी इसी playlist में देखो, ऊपर आप जाओगे तो clear हर वीडियो में लिखा हुआ है कि मैंने क्या समझाया है थियोरी पढ़ना ज़रूरी है क्योंकि थियोरी पढ़ लो गो तो इसा सवाल आपके लिए कुछ भी नहीं है तो इस मैंसे इसको मैंस कर सकते हैं इस मैंसे भी इसको मैंस कर सकते हैं और एक बार ABC मालूम है तो LN निकालने का ये तरीका होता है ठीक है बच्चों तो बहुत easy क्साइज है वह छोटी क्साइज है पांच कुछन है इसमें खतम होगी अगले एक साइजे मेटा फिर मिलते हैं अगले सवालों के साथ में तब तक के लिए बैबाई